हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ इमली की खट्टी मीठी चटनी, जिसे आप महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं और ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए हमें ये इमली लेनी है, सूखी वाली इमली जो बाज़ार में आसानी से मिल जाती है। इसे आप ले लीजिए और पानी से इसे साफ़ धो लीजिए। तो इसे साफ़ पानी से धोकर और इसकी गंदगी हटा लेंगे, जो भी इसमें कचरा हो, जो भी है, तो इसे साफ़ कर लेंगे। तो इस प्रकार से अच्छे से इसे धो लेना है पानी से। इस प्रकार से धो लेने से इसकी साफ़ हो जाती है, धूल लगी रहती है या जो भी। तो इस प्रकार से धोकर इसे एक साफ, दूसरे साफ बर्तन में रख लेंगे। तो ये मैंने दूसरे बर्तन में इसे रख लिया है। और अब इस पानी को अलग कर देंगे हम। और अब इस इमली में थोड़ा साफ पानी और डालेंगे। अब इसमें मैंने ये साफ पानी डाल दिया है और इसे उबलने के लिए रख देंगे। उबालना बहुत देर तक नहीं है, दो से तीन मिनट के लिए बस इसे उबालना है। तो ये मैंने इसे उबलने के लिए रख दिया है। गरम करने से ये क्या जल्दी फूल जाती है और इसे चटनी बनाने में आसानी होती है इसकी। तो ये मैंने इसे उबाल लिया, ये देखिए। और बस अब मैंने गैस बंद कर दी है और इसे ठंडा होने के लिए रख दे रहे हैं। ठंडा होने के बाद ये देखिए, अब इसे पीसना आसान होगा। तो मैं इसे जार में, आप चाहें तो इसमें ठंडा पानी तुरंत बनाना हो तो इसके ऊपर से ठंडा पानी डालकर इसे तुरंत ठंडा भी कर सकते हैं। तो मैं इसे अब एक जार में ले ले रही हूँ। ये देखिए, मैंने इसे जार में डाल लिया है। और अगर इमली गर्म हो तो आप इसमें थोड़ा सा ठंडा पानी मिला सकते हैं। तो ये मैंने इसे पीस लिया है। ये देखिए, इमली पीस चुकी है। तो अब इसे छन्नी से छान लेना है। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल लेंगे जिससे इमली पूरी अच्छे तरह से पेस्ट इसका निकल आए। तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल के और इसे छन्नी के ऊपर उड़ेल लिया है। अब इसमें थोड़ा सा पानी और इसमें डाल सकते हैं और इस प्रकार से डाल के निकाल सकते हैं। ये इस प्रकार से पूरा साफ कर लेना है और अब इसे अच्छे से छान लेना है। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो इमली की जो खटाई है वो कम हो जाएगी। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे कर लेना है। तो ये पूरा पल्प इसका निकाल लिया नीचे और ऊपर का जो छिलका इमली का है इसे ये छन्नी में अलग कर देंगे। इसे इसे हम अलग कर देंगे।
और अब इसे, इसमें हम मसाले मिलाएँगे, नमक मिलाएँगे। तो मसाले मिलाने से पहले इसे थोड़ा सा गर्म करना ज़रूरी है। तो ये मैंने गर्म करने के लिए रख दिया और गर्म करते समय ही इसमें डाल दिया है थोड़ा गुड़ और पाँच चम्मच शक्कर। तो इस प्रकार से इसे गुड़ और शक्कर मैंने दोनों डाल के इमली की चटनी बनाई है। बहुत टेस्टी बनती है ये, आप बना के देखिएगा। और ये मैंने नमक डाल दिया इसमें। और अब ये मैंने इसमें डाल दिया भुना और पिसा हुआ जीरा एक चम्मच और एक चम्मच लाल पिसी हुई मिर्च। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इस समय भी हमें ज़्यादा नहीं उबालना है उसे, एक या दो मिनट का काम है सिर्फ ये। तो ये मैंने उबाल लिया और अब मैं इसमें डाल रही हूँ भुना पिसा हुआ सौंफ। इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है और चटनी बिल्कुल लाजवाब बनती है, तो आप ज़रूर डाल के देखिएगा। और ये देखिए चटनी बनके तैयार हो चुकी है। आप इसे समोसा, कचौड़ी या भजिया जिस चीज़ के साथ भी खाना चाहें आप इसे खाइए। और वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि वीडियो कैसा लगा और चटनी कैसी बनी। मिलते हैं अगले वीडियो में।